वो जब भी कुछ करती है कुछ अनोखा करती है और इस बार वो रेड़ी है पुरी पुरी टबर के साथ वो रेड़ी है और सरगुन सोडी तो सरगुन हमारे साथ में है जिने आप काफी और नाम से जानते है बहुत सारे नामों से जानते हैं पर वैसे मेरा नाम सुप्रिया पाटक कपूर है तो सुप्रे जी जब भी करती है कुछ अनोखा करती है और कुछ मतलब अलग होता ही है उसमें थांक्यू सो माच आप बहुत स्वीट हैं इसलिए आप यह कह रही हैं मैं कोशिश करती हूँ जरूर और मैं मुझे यह बहुत खुशी होती है कि मेरे दर्शकों को मैं अच्छी लगती हूँ मुझे और कोई इंट्रेस्ट नहीं है मुझे सिर्फ एक्टिंग करने में इंट्रेस्ट है मुझे अपने दर्शकों को एंट्रेइन करने में इंट्रेस्ट है और मुझे उनको खुश करने मे यह जर्णी आपको कहें, काफी कम नाम ले रही हूँ है, लेकिन आपके जो फेवरेट करेक्टर्स है, तो कहेंगे, सुपरिया जी का फेवरेट करेक्टर कौन सा है? पश्ची अचुब है, मुझे लगता है मुझे सारे मेरे चार्रीक्टर्स बहुत पसन्द है, और्सली मैंने जब मैंने शुरू किया था, तो कल्यूँग नाम की एक फिल्म से शुरू किया था, और वहां से लेकिए अब तक जितने भी क्यारेक्टर्स मैंने किये हैं, मुझ मुझे सारे बहुत प्यारे लगे हैं, क्योंकि हर एक ने मुझे कही न कहीं चुआ है, और कहीं न कहीं, हर एक मेरे, मैं जो आज हूँ, उसका हिस्सा है, so it's like carrying a journey with me, so मुझे तो सारे बहुत पसंद है, मज़ा मुझे हर एक कारेक्टर करने में आया है, क्योंकि मुझे जितना मज़ा आक्टिंग करने में आता है, जैसे में अभी काम मुझे और किसी चीज में आता नहीं है, so हर एक कारेक्टर को मैंने बनाया है, ऐसा मुझे लगता है, हरे कारेक्टर के साथ मैंने इतना वक्ष्पेंट किया है तो किसी एक को चुनना तो बिल्कुली नामुम्किन है यह जो सरगुन है वो क्या करने वाली है अब यहाँ पूरी पहले तो यह टबबर मतलब जी जी टबबर का मतलब फैमिली है पंजाबी में और यह जैसे हर एक माँ होती है और जो होती है वो घर का एक फोकल पॉइंट हो जाती है और वो एक माँ होती है वो एक बीवी होती है वो आसपास के लोगों के लिए एक औरत होती है एक बहन होती है, बेटी होती है, कितने सारे उसके कारेक्टर होते हैं एक ही लाइफटाइम में और सरगुन उस पूरी जिम्मदारी को बहुत बाख्भूबी से निभाती है, पुरे सरवगुन्द है, सची उसमें, और उसके लिए सबसे इंपॉर्टन्ट बात, वो अपने आ जतनी भी माएं मैंने किया उसमें ये एक मुझे लगी कारेक्टर जो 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 बहुत पसंद है, बच्ची बहुत पसंद है, अलग-अलग एक बाइफरकेशन हो जाता है, इस और ये जो मा है वो धनकोर वाली मा से बका खाबीर, जो बहुत ही अलग है, पर सबसे पूरे तबर के बारे में उतनी ही पुझेसिव है, और उसका एक शेड है, कि वो एक औरत है, वो एक सरगुल है, वो अपने एमोशन को या अपनी खाइशों को उसने शायद पीछे भी छोड़ दिया होगा, तो रीच टू फॉर हर फैमिली, तो वो भी एक पॉन्फलिक्ट है उसके अंदर, वो गया नहीं है, वो सबमर्सिव नहीं है, तो कैसा रहा पूरा एक्पिरिंस और लोकेशन कहां कहां शूट हुए, कैसा रहा? हम लोगों ने चंदिकड के पास एक जगह है बसी पठाना, वहां पे मिजॉरिटी शूटिंग वहीं की है, उस चोटे से खु जगह थी, बहुत रियल और बहुत जेन्यूइन, मैं जब वहां गई तो हमने, क्योंकि ये कोविट के दिनों में, हॉरिबल कोविट के दिनों में हमने शूट किया, तो मैं पहले तो अरे ये साफ करो, ये साफ करो पर ही लगी रही, फिर मैंने का अभी कुछ नहीं कर सकती वहां पर पंजाब में उनका अटिट्यूड ये था, कोविट या नहीं आता, मैंने का ठीक है फिर, तो एक बहुत अलग किसम का माहौल था शूट करने के लिए, बहुत रियल लोकेशन है, रियल लोकेशन पर ही किया है, पर बहुत जेन्यूनली यही हो सकती थी ये जगह, एसा लगा हम सब को, हम रियल लोकेशन पर हमें यह लगा कि यही है, यही सरगुन का घर है, एसा मुझे लगा कि इस से बेटर घर नहीं हो सकता था सरगुन का, जो मैंने भी सोचा था उसकी, सो बहुत ही अच्छी, पावन को मैं बहुत सालों से जानती हूं, और उनके साथ क्या काम नहीं इतना किया है लेकिन जानती बहुत टाइम से हूं, हमासपास ही रहते हैं, एक ही दोस्त का जो हमारा ग्रूप है वो भी एक से मिलर है, तो बहुत इस था मेरे लिए, मेरे लिए बहुत इसी था कि मैं उसके साथ एक रैपो बना सकूँ, लगी लिए वो इसलिए आपको एक give and take मिलता है तो जो इस इस couple को चाहिए थी वो हम लोगों ने मालकी दया से create कर पाए जो मुझे आज भी जैसे में ट्रेलर देखते हूं तो उसमें चोटी-चोटी मोमें जो देखते हैं वो बहुत जेन्यून और बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि इस कहानी के लिए ये फैमिली कितनी प्यारी है और इसका क्या हुआ ये बहुत जरूरी था और ऐसा क्या हो गया है इस फैमिली में देखिएगा पंद्रा उक्टोबर को सोनी लिफ पे